Hello friends, welcome to Agri Empire. I hope आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं M P P A T result और कट ऑफ के बारे में। ये बहुत सारे बच्चों की यहाँ पर क्यूरी थी कि सर रिज़ल्ट कब आएगा आपका, सबसे कम अंक में मेरे एट्टी फाइव अंक है, ओबीसी कैटेगरी से हूँ मैं, क्या मुझे कॉलेज मिलेगा, क्या मुझे बीएससी एग्रीकल्चर मिलेगी। सेवेंटी फाइव मेरे एसटी एससी कैटेगरी से हैं, एट्टी नाइन मेरे जनरल कैटेगरी से हैं, क्या मुझे कॉलेज मिलेगा, क्या मुझे गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा या पेमेंट सीट मिलेगी या फ्री सीट मिलेगी। तो यहाँ पर मैं आपको फुल डिटेल बताने वाला हूँ। रिज़ल्ट डेट के बारे में भी यहाँ पर हम इस वीडियो में बात करेंगे कि रिज़ल्ट कब तक आएगा आपका, कब तक आ सकता है। कट ऑफ के बारे में बात करेंगे कि कट ऑफ सबसे कम अंक में आपको कौन से कॉलेज मिलेंगे। और अगर आपको अभी भी कोई डाउट रहता है, इस वीडियो के बाद आपको डाउट रहे तो आप कमेंट कर दीजिएगा, वहाँ पर मैं आपके सारे डाउट्स क्लियर कर दूंगा। और नेक्स्ट वीडियो किस पर लाएँ ये भी आप बता दीजिएगा, तो मैं उस पर भी नेक्स्ट वीडियो ला दूंगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर बात करते हैं रिज़ल्ट के बारे में। रिज़ल्ट क्या है, तो सबसे पहले यहाँ पर बिना है ना, तो रिज़ल्ट के बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों, अगर जिसने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लें। मैं इसकी टेलीग्राम चैनल की लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा आपको, क्योंकि आपको क्यों ज्वाइन करना है सबसे पहला इसका एक मेन रीज़न फ्रेंड्स आपको बता दूं मैं, क्योंकि आप ये वीडियो देख रहे हैं इसकी पहले से नोटिफिकेशन मैंने टेलीग्राम चैनल में दे दी थी। यानी कि मैं अधिकतर चीज़ों की फ्रेंड्स यहाँ पर जो मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट्स रहती हैं उसको मैं टेलीग्राम चैनल में बहुत ही जल्द से जल्द यहाँ पर अपलोड कर पाता हूँ। तो आप टेलीग्राम चैनल ज़रूर ज्वाइन करें, आपको वहाँ नई नई और जल्द से जल्द आपको अपडेट यहाँ पर M P P A T edit और नीट और C U T I C R से रिलेटेड आपको वहाँ पर अपडेट मिलती रहती हैं। तो टेलीग्राम चैनल ज़रूर ज्वाइन करना, और जिसने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को और वीडियो को लाइक भी कर देना, ताकि आपके लिए यहाँ पर कोई भी अपडेट मिस ना रहे। तो फ्रेंड्स, बढ़ते हैं अपने रिज़ल्ट के बारे में, रिज़ल्ट डेट के बारे में क्या है। तो सबसे पहले यहाँ पर देख लो आप, आपके लिए मैं यहाँ पर एक डेट शीट बना के लाया हूँ। इससे पहले मैंने एडिट के बारे में, रिज़ल्ट के बारे में बात दिया है, तो आप वहाँ पर उस वीडियो को जाकर चैनल में जाकर चेकआउट कर सकते हो। सबसे पहले देखते हैं ये 2023 का डाटा है फ्रेंड्स, है ना। यहाँ पर बात करें 2023 में कौन से दिन, कौन से डेट के दिन क्या एग्ज़ाम हुआ था, कौन से दिन रिजल्ट आया था, उसके एक्सपेक्टेड तरीके से हम उसके अकॉर्डिंग हम अपना रिजल्ट 2024 की डेट यहाँ पर डिक्लेयर कर सकते हैं, एक्सपेक्टेड कि कौन सी तारीख को हमारा रिजल्ट आ सकता है, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ बात करें एम पी पी नोटिफिकेशन के बारे में, 10 जून को आ गई थी, 10 मई को, सॉरी 10 मई को यहाँ पर 2023 में नोटिफिकेशन आ गई थी। स्टार्ट एप्लीकेशन फॉर्म 26 मई को, क्लोजिंग डेट 9 जून, ठीक है। एप्लीकेशन करेक्शन विंडो तो 14 जून तक चली। और सबसे पहले यहाँ पर देखो दोस्त, एमपी, अब यहाँ पर बात करते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़, M P P A T exam date 2023, ठीक है।
ग्यारह बारह जुलाई को यहाँ पर आपका एग्ज़ाम हुआ था। रिज़ल्ट कब आ गया था आपका? रिज़ल्ट भैया आपका आ गया था जून से जुलाई के बीच में आपका रिज़ल्ट आ गया था, यानी कि जुलाई में ग्यारह बारह जुलाई को आपका एग्ज़ाम हुआ और जुलाई और अगस्त में आपका रिज़ल्ट आ गया। इस इस बार तो पिछले बार तो लेट एग्ज़ाम हुआ था तो तो भी आपका यहाँ पर जुलाई में ही आपका रिज़ल्ट आ गया। इस बार तो जल्दी एग्ज़ाम हो गया है, तो एक्सपेक्टेड है कि आपका जुलाई के एंड तक में आपका एम पी पी ए टी का रिज़ल्ट आ जाएगा, ठीक है। आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि यहाँ पर लास्ट लास्ट में, जुलाई के लास्ट में आपका यहाँ पर रिजल्ट आ जाएगा एम पी पी ए टी का। अब बात करते हैं फ्रेंड्स कट ऑफ के बारे में। कट ऑफ क्या रह सकता है आपके कम से कम अंक में किस कैटेगरी को कौन सा कॉलेज मिल सकता है, ये बात करते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और वीडियो को आप एक लाइक जरूर कर दो, जिससे कि मेरा भी कॉन्फिडेंस बढ़ता रहे और मैं आपके लिए ऐसे ही वीडियो ला, लाता रहूँ। तो अब बात करते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर कट ऑफ क्या जा सकता है आपका, कम से कम कॉलेज में आपको क्या कॉलेज मिल सकते हैं, कम से कम नंबर में आपको क्या कौन से कॉलेज मिल सकते हैं। तो यहाँ बात कर लें फ्रेंड्स, आपके लिए बता दूँ एसटी कैटेगरी और एससी कैटेगरी कैटेगरी के लिए पचहत्तर से अस्सी जिसके मार्क्स हैं ना, एसटी एससी कैटेगरी के लिए बता रहा हूँ, ओबीसी मेल और फीमेल दोनों के लिए यहाँ पर आप लेकर चल सकते हैं। वैसे तो मैंने एक कट ऑफ के ऊपर एक फुल डिटेल्ड वीडियो आपके लिए बना दी है, आप उसको मैं डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो के लिंक दे दूंगा, तो आप वहां से जाकर चेक कर सकते हैं कट ऑफ की वीडियो। यहां पर मैं आपको एक्सपेक्टेड यहां पर लोएस्ट कट ऑफ के बारे में बता रहा हूं। S T S C girls और बॉयज़ की अगर पचहत्तर से अस्सी के बीच में है तो उनके हंड्रेड परसेंट चांस है कि उनको गवर्नमेंट कॉलेज अच्छा सा मिल जाएगा फ्री सीट में, ठीक है। और बात करें अगर ओबीसी और जनरल की, तो ओबीसी और जनरल की ज़्यादा कम, ज़्यादा हाई फाई नहीं जाता है, बराबर ही जाता है दोनों का, ठीक है। तो ओबीसी यहाँ पर मेल की बस बात करें अभी, फीमेल की थोड़ी यहाँ पर डिस्टर्बेंस हो जाएगा क्योंकि फीमेल का कम जाती यहाँ पर रहता है ओबीसी में, ठीक है। तो ओबीसी मेल और जनरल ओबीसी मेल की बात करें तो जिसके नाइन्टी, एट्टी एट, सॉरी, एट्टी एट से नाइन्टी टू के बीच हैं उसके यहाँ पर सिलेक्शन हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट है कि उसका सिलेक्शन हो जाएगा। यहाँ पर ओबीसी में बात करूँ, ओबीसी और जनरल की मेल की बात करूँ, अगर 88 से 92 के बीच हैं तो उसका सिलेक्शन हो जाएगा। और बात करना है गर्ल्स की, तो गर्ल्स की ओबीसी की बात करूँ तो 85 से 90 के बीच जिसके अंक हैं, है ना, ओबीसी फीमेल की बात कर रहा हूँ, 85 से 90 के बीच जिसके अंक हैं उनका सिलेक्शन कंफर्म है। और बात करें अगर गर्ल्स की, किसकी, जनरल गर्ल्स की, तो यहाँ पर 80 से 85 तक जिसके अंक हैं वो उसका सिलेक्शन हो जाएगा यहाँ पर जनरल गर्ल्स का, क्योंकि उसके ओबीसी गर्ल्स के मुकाबले जनरल गर्ल्स का यहाँ पर कम कट ऑफ जाता है। तो हर बार यही रहा है और इस बार भी यही होगा। तो आप निश्चिंत रहें, जिसके इतने अंक हैं उनका सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट होगा, फ्री सीट में होगा, गवर्नमेंट कॉलेज में होगा और अच्छा होगा, है ना। तो फ्रेंड्स मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ। जब तक के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, आपका एक लाइक बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है मेरे लिए। फ्रेंड्स मिलते हैं एक नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ, जब तक के लिए धन्यवाद।